हेलो फ्रेंड्स, मैं सीए मोहित पुनेट आप सबका स्वागत करता हूँ आपके अपने चैनल Tax Gupshup में। संडे का दिन 10 जनवरी 2021, income tax return non audited के केसेस में लास्ट लास्ट डेट, उस केसेस में काफ़ी ज़्यादा जो है प्रोफेशनल्स के लिए भी दिक्कत है। संडे का दिन उस डेट में जो है लास्ट तारीख होना, और कई केसेस में जहाँ पे टैक्स लाइबिलिटी बनती है वहाँ पे बैंकिंग चैनल में भी इशू आ रहा है, और बैंक्स तो ऑपरेशनल है नहीं तो मैनुअल पेमेंट्स तो हो नहीं सकती, और जहाँ पे ऑनलाइन पेमेंट्स हो रही है वहाँ पे भी कई बार कई केसेस में जो है दिक्कत आ रही है। तो ऐसे केसेस में किस हिसाब से गवर्नमेंट ऐसे डेट फाइनलाइज करती है, 10 तारीख जहाँ जिस दिन संडे है उसको Due date बनाती है, तो ये बहुत ही प्रॉब्लमेटिक चीज़ें हैं। इसके इसी के लिए all India joint representation committee for GST and alliance of 24th GST and Trade Association for partnering government in GST issues resolutions. इन्होंने भी जो है ऑनरेबल फाइनेंस मिनिस्टर को जो है अपनी रिक्वेस्ट जो है डाली है रिगार्डिंग बहुत सारे इसमें मैटर्स हैं। अगर हम बात करें एक्सटेंशन रिक्वेस्ट, फर्स्ट पॉइंट है GST audit under for the financial year 18-19 की एक्सटेंशन रिक्वेस्ट डाली है। ITR for non audit cases financial year 19-20, tax audit report, transfer pricing report financial year 19-20, ROC की कंप्लायंसेस, बहुत सारी ये चीज़ें जो हैं day to day problematic create हो जा रही हैं। इसकी एक्सटेंशन की के लिए इतने सारे ट्वीट्स, इतनी सारी मतलब फिर भी कहीं ना कहीं गवर्नमेंट जो है इन चीज़ों को सीरियसली नहीं ले रही है। ये ईयर सबके लिए इतना प्रॉब्लमेटिक रहा है और फिर भी ये सारी जो सिचुएशंस हैं इसको गवर्नमेंट नहीं समझ रही है। तो यहाँ पे कहीं ना कहीं जो मेन प्रॉब्लम आती है वो प्रोफेशनल्स के लिए आती है। हम सबके लिए इशू यही आता है कि कहीं ना कहीं <clears throat> इस पेंडेमिक सिचुएशन में जो है हमें इस तरीके से बहुत सारे प्रॉब्लम्स फेस आउट करने पड़ रहे हैं। वहाँ पे कहीं ना कहीं क्लाइंट से जो है डॉक्यूमेंटेशन डाटा जो है प्रॉपरली नहीं मिल पाना और वो भी बहुत सारी प्रॉब्लम्स क्रिएट हो रही हैं। तो ये चीज़ें गवर्नमेंट को समझनी चाहिए। तो बहुत सारी एसोसिएशंस ने अपने अपने पॉइंट रेज करे हैं और बहुत ही जेन्युइन जेन्युइन पॉइंट्स हैं। आज मैं इस वीडियो में ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा क्योंकि सब जो है सबके लिए जो है ये टाइम बहुत ही क्रूशियल है। हमें बेसिकली करना जो है, अभी हम बात करेंगे इनकम टैक्स की, जिसकी जो बिल्कुल लास्ट डेट चल रही है। तो हमें जो है इसको कहीं ना कहीं अगर हमारे पास डाटा जो है कंप्लीट नहीं है तो कहीं ना कहीं हमें इस टाइम पे फोकस करना है पेनल्टी पोर्शन के ऊपर टू टू थर्टी फोर एफ की, ताकि हमारी पेनल्टी बचे। 10,000 तक की इसमें जो है हमारी फीस लगती है। तो ऐसे केसेस में हमें वो फीस को जो है सेव आउट करना है। हमारे पास जो अभी तक कलेक्टिव इंफॉर्मेशन है उसको हमें फाइल कर देना चाहिए और फर्दर जो है हमें, ताकि क्योंकि हम क्योंकि Due date के बाद हम उसको रिवाइज भी कर पाएंगे। अगर Due date निकल गई फिर वो belated return can not be revise, तो वहाँ पे भी प्रॉब्लम रहेगी। साथ में प्रॉब्लम जो है हमारे पास डाटा इन जो है प्रॉपरली नहीं जा पाएगा। तो बेटर है कि अभी जो भी हमारे पास है, जितना भी डाटा है, हम उसको समअप करके जो है फाइल करें, ताकि एक तो पेनल्टी बचेगी, ऊपर से ओरिजिनल रिटर्न फाइल हो पाएगी, ओरिजिनल हो जाएगी तो हम उसको फर्दर रिवाइज भी कर सकते हैं। और रिवाइज की भी कोई लिमिट नहीं है, उसको हम जितनी भी बार रिवाइज कर सकते हैं। लेकिन अगर हमारा ये टाइम पीरियड निकल गया तो और हमने बिलेटेड में गया तो बिलेटेड में फिर दिक्कत वही है कि एक तो फीस भी लगेगी 10,000 तक की, और उसके साथ ही साथ जो है हम सिर्फ एक ही बार फिर हम रिटर्न फाइल कर पाएंगे, उसको फिर बिलेटेड रिटर्न को हम रिवाइज नहीं कर सकते। तो यहाँ पे अभी हमें ध्यान रखना है कि जो भी सिचुएशन है हम सबके साथ, अभी जो भी हमारे पास डाटा है हम सबका फाइल कर दें, ताकि फर्दर जो है हम उसको रिवाइज कर सकें। ज़्यादा टाइम ना लेते हुए इस वीडियो को मैं यहीं एंड करूंगा, और बस आपको यही मैसेज देना था कि बहुत सारी इसके एक्सटेंशन के रिगार्डिंग जो है हमारे जो है रिक्वेस्ट रेज हो रही है, लेकिन अभी तक कोई एक्सटेंशन की न्यूज़ नहीं है। हम, हमें वेट करने का कोई फ़ायदा नहीं है। बेटर है हम उसको अपना जो हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है हम उसको जो है कंप्लाई करते हुए उसको फाइल करें, न, कोई भी फर्दर वेट ना करते हुए। और उसको उसमें अगर ज़्यादा हमारे पास जो डिफरेंसेस निकल के आएंगे फर्दर, तो हम उसको फर्दर रिवाइज कर देंगे। आईटीआर में तो ये चीज़ है ही, हम रिवाइज कर सकते हैं, जब हमारे पास ऑप्शन है तो हम उसको एक्सरसाइज क्यों ना करें। तो बेटर है फाइल करें और इसको, अ, जो है आज 10 जनवरी 2021 में ही क्लोज करके, और अगर नीड पड़ेगी उसको हम उसको बाद में रिवाइज भी कर सकेंगे। तो इसी के साथ ये वीडियो एंड करता हूँ। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। टिल then bye bye, जय हिंद, जय भारत। होप आपको ये इन्फॉर्मेशन पसंद आई होगी, तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। रेगुलर अपडेट्स के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Notification बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि जैसे ही नया अपडेट डालें आपको वो इमीडिएटली मिल जाए। Thanks for watching.